हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे इस चैनल examghar में। दोस्तों आज हम कवर करेंगे 50 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर एग्जाम में किसी न किसी तरह से पूछा गया है। लेकिन उससे पहले आप मेरे इस चैनल examghar को सब्सक्राइब कीजिएगा और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, लेकिन वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है स्पुतनिक जो टू है वो किस जानवर को अंतरिक्ष में छोड़ा गया था? एक स्पुतनिक वन है जो इसको उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में छोड़ा गया था और एक स्पुतनिक दो है। कहा गया कि स्पुतनिक टू में एक कुत्ता को ले गया था, कुत्ता को ले जाया गया था अंतरिक्ष में, जिसका नाम क्या था? कुत्ता का नाम था लाइका। यानी कि लाइका नामक डॉगी को वो इस अंतरिक्ष में ले गया था जो कि स्पुतनिक दो का यान है। फिश कल्चर का अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसे पीसी कल्चर, पीसी कल्चर में फिश कल्चर का। और सिल्वर के कीड़े का पालन पोषण को क्या कहा जाता है? उसे सेरीकल्चर कहा जाता है। फिश कल्चर में पीसी कल्चर, सिल्वर के कीड़ों को सेरीकल्चर। अब विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर। यह कहाँ स्थित है? यूरोप और एशिया दोनों में स्थित है कैस्पियन सागर। इसकी गहराई कितनी है? इसकी गहराई है लगभग एक किलोमीटर के आसपास इसकी गहराई है। नेक्स्ट है, किस धातु को चाकू से काटा जाता है? किस कौन सा ऐसा धातु है जिसे चाकू से काटा जाता है? तो यह है सोडियम, यानी सोडियम धातु को चाकू से काटा जाता है। सोडियम धातु को कहाँ धरा रखा जाता है? सोडियम धातु को कहाँ रखा जाता है? सोडियम को किरोसिन में रखा जाता है। सोडियम को किरोसिन में रखा जाता है। अब देखिए किरोसिन, किरोसिन का स्टार्टिंग स्टार्टिंग अंक क्या है? के, और लास्ट किरोसिन लास्ट अंक क्या है? एन, जिसे एन ए कहते हैं। यानी कि के मतलब पोटेशियम, एन ए मतलब सोडियम, और सोडियम और पोटेशियम दोनों को किस में रखा जाता है? किरोसिन में। यह एक ट्रिक है, आप याद कर लीजिए। किरोसिन का स्टार्टिंग के यानी कि पोटेशियम, लास्ट अंक न यानी कि एन मतलब सोडियम, यानी किरोसिन सो, सोडियम और पोटेशियम को कहाँ रखा जाता है? किरोसिन में रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात है, पृथ्वी के धरातल पर धरातल पृथ्वी के धरातल पर लगभग कितना प्रतिशत समुद्र है? लगभग सत्तर प्रतिशत। पृथ्वी के धरातल का लगभग सत्तर प्रतिशत समुद्र है और बाकी जो तीस प्रतिशत बचा वो भूमि है जिस पर हम लोग रहते हैं। नेक्स्ट आठ नंबर, भारतीय जलवायु को क्या कहा जाता है? भारतीय जलवायु को क्या कहा जाता है? यह उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। कभी कभी क्वेश्चन ऐसा याद है आता है कि भारत की जलवायु कैसी है? भारत की जलवायु मानसूनी है। विश्व का पहला परमाणु संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? यह तारापुर महाराष्ट्र में स्थापित किया गया था।
कवक सदैव सॉरी सभी कवक सदैव सभी कवक क्या होते हैं? विविध पोषी होती है। अब एशिया का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक देश कौन सा है? यह चाइना है। इसमें भारत का रैंक क्या है? लौह उत्पादन में भारत का रैंक क्या है एशिया में? सबसे पहले चाइना है, चाइना के बाद क्या आएगा? ये पूरा एशिया की बात कर रहा है। चाइना के बाद जापान आएगा, जापान के बाद इंडिया, यानी कि भारत का रैंक क्या है? भारत का रैंक तीन है। चाइना जापान के बाद भारत, उसके बाद रसिया है। क्वेश्चन नंबर बारह है, कोरी निवेशिका कहाँ स्थित है? कोरी निवेशिका कहाँ स्थित है? यह कच्छ के रण में स्थित है। कच्छ के रण कहाँ स्थित है? यह गुजरात, कच्छ के रण गुजरात में स्थित है। और पूरे भारत के सबसे बड़ा जिला कहा जाता है तो कच्छ सबसे बड़ा जिला है। और दूसरा आ जाएगा तो दूसरा क्या है? लद्दाख दूसरा सबसे बड़ा जिला है। विश्व भारत के किस स्थान को मरुस्थल की राजधानी कहा जाता है? यानी जैसलमेर को मरुस्थल की राजधानी कहा जाता है। यह कहाँ स्थित है? यह राजस्थान में स्थित है। जैसलमेर राजस्थान में स्थित है। अरावली और विंध्य श्रृंखला के बीच कौन सा पर्वत स्थित है? अरावली और विंध्य श्रृंखला के बीच कौन सा पर्वत स्थित है? मालवा पर्वत स्थित है। और अरावली पर्वत कहाँ स्थित है? राजस्थान में स्थित है। इसका सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? गुरु शिखर। विंध्य पर्वत कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश के आसपास स्थित है। और इसका सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अमरकंटक। अरावली के गुरु शिखर और विंध्य पर्वत के अमरकंटक। मैकाल का पठार भारत के किस राज्य में स्थित है? यह छत्तीसगढ़ में स्थित है। मैकाल का पठार भारत के छत्तीसगढ़ में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बांध हीराकुंड बांध है। यह भारत के सबसे बड़ा बांध है। और विश्व के सबसे लंबा बांध आ जाएगा तो कौन सा होगा? विश्व के सबसे लंबा बांध आ जाएगा तो हीराकुंड ही बांध है। यह किस नदी पर स्थित है? यह महानदी, हीराकुंड बांध महानदी पर स्थित है। यह भारत के नहीं बल्कि विश्व की सबसे लंबा बांध है हीराकुंड। और भारत के सबसे ऊंचा बांध आ जाएगा तो ऊंचा बांध कौन सा है? वह भारत का सबसे ऊंचा बांध यह उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड का कौन सा है? इसे आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि भारत के सबसे ऊंचा बांध कौन सा है उत्तराखंड के। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। और क्वेश्चन नंबर अठारह हम, यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। और कलिंग पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में कलिंग पुरस्कार की शुरुआत हुई थी, जो कि विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। संसार का विशालतम स्तनधारी कौन जीव है? यह ब्लू व्हेल। यह व्हेल मछली संसार का विशालतम स्तनधारी है। कहा जाता है कि इसमें यह तीस हाथी के साइज के बराबर होती है ब्लू व्हेल। और अनुमान लगा लीजिए कितना बड़ा हो सकता है। भारत में कितने यूनेस्को विश्व विरासत है? यह सैंतीस नहीं, भारत में टोटल अड़तीस यूनेस्को विश्व विरासत हो गया है। यह अड़तीस किस पार्ट में बांटा गया है? देखिए जो अड़तीस है उसमें तीस जो यूनेस्को विश्व विरासत है, तीस वो कल्चरल है, और जो सात गो है, सात ये नेचुरल है, और एक जो बचा ये कल्चरल और नेचुरल दोनों यानी कि मिक्स है। एक तीस कल्चरल हो गया, सात नेचुरल हो गया, और एक जो बचा कल्चरल और नेचुरल दोनों है। दो टोटल मिला के भारत में अड़तीस यूनेस्को साइट है। और देश का पहला खादी मॉल किस शहर में खोला गया है? यह राजा रांची में स्थित खोला गया है। देश का पहला खादी मॉल रांची में स्थित है। ईरान पर आसान जीत के साथ किस टीम ने कबड्डी मार्शल का खिताब जीता? यह दो हज़ार उन्नीस का है। यह दो हज़ार उन्नीस का है। तो भारत ने मास्टर कबड्डी चैंपियन जीता है। दुनिया ने किस देश में, सॉरी, भारत ने किस देश में दुनिया के सबसे बड़ा वीजा केंद्र का अनावरण किया है? यह बांग्लादेश। भारत ने बांग्लादेश में दुनिया के सबसे बड़ा वीजा केंद्र का अनावरण किया है। सी ए जी, सी ए जी यानी कैग के डायरेक्टर कौन है? कैग के डायरेक्टर अभी कौन है? कैग के डायरेक्टर राजीव महर्षि थे, लेकिन राजीव महर्षि अब हट हट गए हैं। अब कैग के डायरेक्टर कौन बने हैं? यह गिरीश चंद्र मुर्मू कैग के डायरेक्टर बने यानी कैग के डायरेक्टर गिरीश चंद्र मुर्मू बने हैं। यह गिरीश चंद्र मुर्मू सबसे पहले, इससे पहले यह जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल थे। तो आप कहेंगे कि जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल थे तब ये कैग के बने। तो जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल अब कौन बने हैं? जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल बने हैं मनोज सिन्हा, यानी कि मनोज सिन्हा जो है जम्मू एंड कश्मीर के अभी उपराज्यपाल बने हैं। ठीक है, नेक्स्ट है नाटो की स्थापना कब हुई थी? नाटो की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। नाटो का N A T O, NATO यानी कि North Atlantic Treaty Organization. NATO की स्थापना उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। अब इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार किस भारतीय को दिया गया है? इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार किस भारतीय को दिया गया? तो यह अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में दिया गया था। अब एक दो हज़ार उन्नीस में किसको नोबेल पुरस्कार, किस भारतीय को इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार मिला है दो हज़ार उन्नीस में? यह मिला है अभिजीत बनर्जी एंड एस्टर डुफ्लो। दोनों पति पत्नी है। अभिजीत बनर्जी जो कि भारत से बिलोंग्स करते हैं, इन्हीं को मिला है दो हज़ार उन्नीस में नोबेल पुरस्कार। अब ब्रिक्स में कुल कितने देश शामिल है? ब्रिक्स, ब्रिक्स आप लिखेंगे B R I C S. BRICS में ये पांच अक्षर का है, यही पांच देश शामिल है, यानी कि Brazil, Russia, India, China, South Africa, यही पांच देश ब्रिक्स में शामिल है। और ये जो ब्रिक्स के जो मेंबर होता है, ब्रिक्स के यही पांच मेंबर होते हैं। और जो होस्टिंग होता है, होस्टिंग यह पारी पारी होता है। अभी कहाँ हुआ है? अभी रसिया में हुआ था, तो अगला साल यानी कि दो हज़ार इक्कीस में कहाँ होगा ब्रिक्स के सम्मेलन? यह अपना देश भारत में होगा, यानी कि रसिया के बाद इंडिया है, अपना देश भारत में होगा ब्रिक्स का सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस का। वायरलेस का आविष्कारक किसने किया? वायरलेस का आविष्कारक किसने ने किया था? वायरलेस का आविष्कार मार्कोनी ने किया था। जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस व्यक्ति ने किया? जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस व्यक्ति ने किया? तो यह जोहानसन ने किया। जीन शब्द का जोहानसन यह कब किए थे? उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। जीन शब्द का प्रयोग जोहानसन किए थे, लेकिन उससे पहले निश्चित है कि कोई ना कोई खोजा होगा, तभी तो यह शब्द का प्रयोग है। उससे पहले इस, इसको मेंडल ने खोजा था। उससे पहले किसने खोजा था? मेंडल ने खोजा था, यानी कि मेंडल ने खोजा था उन अठारह सौ छाछठ ईस्वी को जीन को खोज मेंडल ने किया था। और उन्नीस सौ नौ ईस्वी में जोहानसन ने इसका नामकरण रखा कि जो मेंडल ने खोजा है उसका नाम जीन होगा। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह देहरादून सही आंसर। भारत में वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या टोटल कितनी है? तो यह है टोटल पाँच, यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या पाँच है। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम का पारित किया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था। वायुमंडल का कौन सा स्तर पृथ्वी के सबसे पास स्थित है? यह क्षोभ मंडल पृथ्वी के सबसे पास। वायुमंडल का टोटल पांच मंडल है। इस पे मैंने इस पांच मंडल का पूरा डिटेल के लिए मैंने एक वीडियो बनाया है इससे पहले, ये जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिएगा। वायुमंडल का आपको पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट, पुष्कर मेला भारत के किस राज्य में लगता है? पुष्कर मेला भारत के राजस्थान में लगता है। किसने कपड़ा मंत्रालय के सचिव पद से ग्रहण किया? यह रवि कुमार ने कपड़ा मंत्रालय के सचिव पद से ग्रहण किया है। यह दो हज़ार उन्नीस में ग्रहण किया था कपड़ा मंत्रालय के सचिव। अब सेव ग्रीन स्टे क्लीन यानी सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान किस राज्य ने शुरू किया? तो यह पश्चिम बंगाल सही आंसर होगा। पश्चिम बंगाल ने सेव ग्रीन स्टे क्लीन नामक अभियान का शुरुआत किया था।
कितने राज्यों ने वन नेशन वन कार्ड योजना शुरू किया? सबसे पहले स्टार्टिंग में टोटल चार राज्य ने वन नेशन वन कार्ड योजना शुरू किया गया था, जिनमें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात शामिल है। यही चार राज्यों ने सबसे पहले वन नेशन वन कार्ड योजना शुरू किया था। नेक्स्ट, अशोक के कुल शिलालेखों की संख्या कितनी है? तो चौदह अशोक के कुल शिलालेख है। अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म स्वीकार किया? तो कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म स्वीकार किया। कलिंग युद्ध कब हुआ था? दो सौ इकसठ बीसी में हुआ था कलिंग युद्ध। और अशोक गद्दी पर कब बैठा था? दो सौ उनहत्तर में अशोक गद्दी पर बैठा और दो सौ इकसठ ईस्वी में कलिंग युद्ध हुआ। इसी के बाद, इसी युद्ध के बाद इसने उपगुप्त से शिक्षा लेकर बौद्ध धर्म को अपनाया, बौद्ध धर्म को अपनाया। यह मौर्य वंश से संबंधित है। मौर्य वंश एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक रहा, एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला समझौता कब हुआ था? शिमला समझौता यह उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था। एक आता है शिमला सम्मेलन, एक आता है शिमला सम्मेलन। शिमला सम्मेलन कब हुआ था? यह उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में शिमला सम्मेलन हुआ था। और शिमला समझौता जगह था उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। A S C I I state for, यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा? A S C American standards for American standard code from enforcement interchange, इसका फुल फॉर्म होगा। शनि ग्रह पर कौन सी गैस पाई जाती है? शनि ग्रह पर हाइड्रोजन और हीलियम दोनों गैस पाई जाती है। और सूर्य में भी यानी कि सन में भी कौन सी गैस पाई जाती है? इसमें भी हाइड्रोजन एंड हीलियम दोनों पाई जाती है। शनि ग्रह हो या सन हो, हाइड्रोजन और हीलियम दोनों पाई जाती है। सन में कितना प्रतिशत हाइड्रोजन और कितना प्रतिशत हीलियम पाया जाता है? सन में लगभग इकहत्तर से तिहत्तर प्रतिशत हाइड्रोजन और उसके अलावा जितने भी है वो सब हीलियम गैस, यानी कि दो हाइड्रोजन जब टूटता है तो एक हीलियम का निर्माण होता है, जिसको क्या कहा जाता है? नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन। यानी कि सूर्य में क्या होता है? नाभिकीय संलयन होता है। ठीक है। नेक्स्ट है, जंग लगने से रोकने के लिए धातु में जिंक ऑक्साइड की प्रक्रिया लगाया जाता है। यह किस कारण होता है? विद्युत बिजली के धातु में इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोड चढ़ाने, जिसको हम लोग क्या कहेंगे? इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट प्रोसेस, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट प्रोसेस से धातु को जंग लगाए, जंग लगने से रोकने के लिए उस पर जिंक की परत, जिसको गैल्वेनाइजेशन भी कहा जाता है। अब D B M S, D B M S database प्रबंधन प्रणाली, यानी कि डाटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम, यानी डी बी एम एस का फुल फॉर्म क्या होगा? डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। यह कंप्यूटर से संबंधित है।
भारत के गैर नागरिकता को भी किस मौलिक अधिकार की गारंटी देते हैं? अनुच्छेद इक्कीस यानी कि जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता जो है यह अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत आता है। कौन सा ऐसा अनुच्छेद है, एक क्वेश्चन पूछता है, कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जो केवल भारतीय को ही प्राप्त है, इसे विदेशी के उपयोग नहीं कर सकते? तो यह पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, यानी कि ये पांच जो है, ये पांच अनुच्छेद, पांच अनुच्छेद केवल भारतीयों को ही प्राप्त है, यानी कि पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, यानी कि पंद्रह का दोगुना कितना होगा? तीस। अब पंद्रह से सोलह बढ़ा है, तीस से आप घटा दियो, यानी पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, यह केवल भारतीयों को प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी के किस महीने में हुआ था? देखिए किस तरह से क्वेश्चन बनते हैं। दूसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी के किस महीने में? यह सितंबर महीने में हुआ था, यानी कि उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ बत्तीस। पहला गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस में, दूसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस में, तीसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस में। दूसरा गोलमेज सम्मेलन इतना महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि इसमें महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। दूसरा गोलमेज सम्मेलन में कौन भाग लिए थे? महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। और तीनों गोलमेज सम्मेलन में कौन सा भाग लिए थे? तीनों गोलमेज सम्मेलन में बी आर अंबेडकर ने भाग लिया था। बी आर अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलन यह कहाँ हुआ था? यह लंदन में हुआ था। गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? लंदन में हुआ था। दिल्ली पुलिस ने संकट महिलाओं के लिए एक और ऐप लॉन्च किया जिसका नाम क्या है? हिम्मत। हमारे संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? हमारे संविधान में अभी ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। देखिए जब स्टार्टिंग में जब संविधान बना था उसमें मौलिक कर्तव्य की संख्या एक भी नहीं था। आप सोचेंगे कि दस था, एक एक बढ़ाकर ग्यारह कर दिया है मौलिक कर्तव्य, और मौलिक अधिकार सात था, एक घटाकर छः कर दिया है। अभी मौलिक अधिकार सही है, मौलिक अधिकार अभी छः है, लेकिन मौलिक कर्तव्य जब स्टार्टिंग में जब संविधान बना था, स्टार्टिंग में संविधान बना था, उसमें मौलिक कर्तव्य की संख्या एक भी नहीं था। लेकिन धीरे धीरे संविधान संशोधन होता है, मौलिक कर्तव्य जोड़ते गए, फिर लास्टली एक निश्चित कर दिया कि मौलिक कर्तव्य टोटल कितना होगा, टोटल यह दस होगा। लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन के अंतर्गत दो हज़ार दो में इसमें एक और बढ़ाकर इसको मौलिक कर्तव्य की संख्या को टोटल कितने कर दिए गए? ग्यारह। यानी कि अभी मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? ग्यारह। तो ये थे ये थे पचास इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कुछ इसमें आपको एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको जानकारी मिले होंगे। यदि आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो आप ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और उससे पहले आप मेरे इस चैनल examghar को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद आप इसमें बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि जितने भी नोटिफिकेशन हो सबसे पहले वो आपको मिले। तो धन्यवाद, thanks for watching.